असलाम लेकुम आवरीवान आज हम 7th class chapter number 5 की जो exercise है उसका solution करने जा रहे हैं इसमें हमारे पारा सबसे पहले है इंसे कल दा रेक्ट अप्शिन select the one that is different from the other ठीक है क्या चीज बाकियों से अलग है solubility, conductance, oxidation, cooling of a substance solubility से chemical चेंज आता है conductance से भी chemical चेंज आता है और oxidation से भी एक chemical चेंज आ सकता है cooling of a substance is entirely different from all other उसके बात है कि एक physical change होता है कब जब iron को जंग लगता है iron string है तो ये तो definitely a chemical change है solution of common salt is heated के salt solution को heat किया रहे salt को नहीं salt solution को उसके बात है कि a piece of wood burns लकडी का जलना है ये रेक chemical change है sugar is heat ये रेक chemical change है ये रेक chemical change है रेकमोजिशन है so be option is the correct option उसके बात है कि gas produced on heating potassium chloride KCLO3 उसको गर्म करेंगे तो क्या बनेगा तो हैंपे hydrogen का option है ये possible नहीं है कि इस formula में hydrogen ही नहीं है methane इस formula में नहीं है carbon dioxide भी इस formula में नहीं है only gas that is present in this formula is that oxygen from the below options so the oxygen is the correct option उसके बात है कि select all that happens during a chemical reaction sorry for this purpose हमने उन तमाम को select करना है जो chemical change की दुरान होते है तो ये है कि temporary change occurs तो ये तो नहीं होता है एक chemical change है एक chemical property है फीजिकल चेंज है या नहीं हो अब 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 इसके बात है कि water the products when electric current is fast water is kept in air for five days ठीक है उसको रखाया है हवा में उसके उपर जंग लग गया है वो जो जंग है वो क्या है जंग का आप से उसकी formulation पूछ रहा है कि वो iron sulfide है iron coloride है iron hydride है तो its correct option is iron oxide option उसके बाद है कि during combustion and substance react ठीक है combustion में कि कोई भी चीज़ है उसको जलाया रहता है और जलने के लिए हमें बता है क्या चाहिए hydrogen चाहिए water चाहिए carbon dioxide चाहिए यहां बेना एक छोटा सा उन्होंने से प्रिशन साइन लिया था कि oxygen है तो इसका जो correct option is only oxygen ठीक है यहां पे printing mistake है c के बाद यह d option है oxygen तो जहां पे d नहीं है आप दी लगा तो oxygen is the correct option carbon dioxide को ठीक नहीं करेंगा है only oxygen विदा अंसर उसके बाद है कि temperature at which liquid vapor pressure is equal to external pressure surrounding the liquid के liquid के vapor pressure जो है वो external के pressure के equal हो जाती जाती जाप boiling point of debt liquid उसके बाद कुछ है कि silver hydrogen sulfide plus oxygen silver sulfide and water the above equation is silver hydrogen sulfide and oxygen oxygen उनको मिलाया है जिससे silver sulfide water बना है यह गमबस्यन है brusting है tarnishing है या पी dehydration है तो क्योंके इस reaction का reaction का जो end product है वो water है तो if i think so that is actually so silver hydrogen sulfide plus oxygen खिक है oxygen हो रिया और सफमेया इस रफाइद पन रहा है और सफमेhe water बनना है तो i am little bit confused in combustion and तरफ दी हाइडरेशन ठीक है बट दी में डिफरेंस इस राइड के कमबस्टन के अंदर जो है वो टैपिनली एट वही वाल पहने होती है लिए यहां पे यह पिए एट वाल पिंट नहीं होए सो आई विल गो विद दी हाइडरेशन इस ऑप्शन इसके बाद हम आजा था है सबसे बहुत है डिफान फिजिकल रिल चेंज तो आपको फिटी सिख पे नवर जाएगा चैमिकल चींज आपको फिटी सेवन पिटी मिलेगा उसके बाद फिजिकल पॉप्टी इस क्या है यह पुट में नहीं है तो इसके सिंपल आपने यह लिखाना है कि दे प्रॉप्ट पोन कि प्रॉप्टी से घृपिज और फॉपटी आपको यहां पी बुक में नहीं है तो यह भी आपको लिखने को आपके क्या है अगर किसी को मैं निकल भी कहा था कि अगर चाहिए रिटन पॉर्मेट है तो मुझे कमें सेक्षिन बॉल सकता है अदर आप नेट से भी देख सकते हैं कि फ्रीजिंग पॉइंट है कि अपरेचर आप पिछ अप्वाइल दा वैपर प्रेशर यहां भी किता नहीं है तो परेच भी कि एक रख्रीक है इक वल टुए इट्स सौलिड स्टेट प्रेशर तो फिर यहां का फ्रीजिंग पॉइंट रपन जाइगे उसके बाद बॉलिंग पॉइंट की बीनवर्सिक्टी दूपे है रस्टिंग पे टार्नेशिंग की 5 नाइन पे पे है इसके पाद हमें कम्प सिर्फ कम्प्लीट करने कर खा गया है तो इसको वर्लिंग फॉर्म में लेकिए कारवन प्लस उक्सीजन डेफिनिली कारवन डेक्साइड में प्लस अक्सीजन ये कमस्टन का लेक्षिन है इसमें कारवन डेक्साइड प्लस वार्टर विल बीड़ परड़ नाइट्रोजन प्लस इत्रोजन डेफिल बी अमोनिया और आइरन प्लस सिल्फर आइरन सिल्फ़ाइड तो आई होप के इतना काफी है उसके बार ये लॉंग क्वेस्टन हैं फिसकल चेंजिस के लिए अलग वीडियो बनाई जाएगी तो ये भी आपको वह जल्द में परवाइट करने पार्टा रखेगा दूआ में आवज रूखेगा अलग आपके से